तो ये मेरा पहला वीडियो है हिंदी में अगर हिंदी भासा में कोई थोड़ा चूख हो जाए तो आपना छोटा भाई समझ के मुझे माप कर दना सभी देशबासियों को मेरा प्रणाम मैं निबेश पानिग्राई औरिसा राज्य की बलांगिर जीले का रहने वाला एक यूबाख हूँ बिगत दिन में हम लोगों का सहबा करते आये है सोसियल मीडिया के थ्रो से रिपोटिंग करके हमारा एक संबल पूरी चेनल है जिसका नाम है मोर समिया हम लोगों का प्रोब्लेम सरकार तक पहुचाने की कोशिस करते है जो सरकार में होते है उनका ध्यान आकरशित करने की कोशिस करते है बहुत सारे गरीब वसे है जिनकों की घर नहीं मिलता है जिनकों की अच्छे खाना नहीं मिलती है जिनकों की अच्छे खाना नहीं मिलता है उनके लिए हम अवाज उठाते हैं उनका जो प्रोब्लेम होता है वो सरकार को हम दिखाते हैं उनका जो प्रोब्लेम होता है प्रोब हमको इतना प्यार दिया है कि हम उनके आभारी है अब सभी को में निविदन करना चाहता हूं कि आपके आस-पास में जितना भी दुरनिती होता है जितना भी करफशन होता है उसके लिए आप लोगों भी आगे आईये और करफशन को कैसे रोका जाए उसके लिए अबाज उठ आप सभी को लग रहा होगा कि ये लड़का कौन है और ये लड़का आ करके कुछ भी बोल दे रहा है अगर ऐसा आप भी सोच रहे है तभी हम आपके लिए एक लिंक प्रोवाइट कर रहे है डेस्क्रिप्शन पे उस लिंक पे जाईए आप और उसमें जो वीडियो आएगा उस वीडियो को थोड़ा देखिए और यहां के जो सरकार है ओडिसा सरकार उनको हम किस तरह से लोगों का समस्या लोगों जो असुविधा से जूंज रहे होते हैं उनका समस्या कैसे सरकार तक पहुंचाते हैं और उन लोगों का मदद करते हैं आप देख सकते हो वही वीड चाहे हैं लेकिन अभी हमारा कोसिस यही रहेगा हम अभी हिंदी में भी बनाना चालू कर देंगे हमारा जो समस्या ओडिशा के पस्षिम भी व标 है हो या फिर ओडिशा के जो भी प्रोब्लेम है हम चश्ञा करेंगे कि वह पाइब समस्या सेंट्रल कि सरकार तक कहुच बाई यह हमारा कोशिस रहेगा अभी आप बहुत कुछ बोल देगा तो आप को duż को लगेगा कि यह लेड़का बहुत बोलते रहा है बातों में कर रहा है लेकिन हम अभी कुछ जदा बात करता है यूद को लेके आज के यूद जो यूद को अच्छे रास्टे पे चलना चाहिए लेकिन वही यूद जिसको मेहनत करना चाहिए वही यूद मोजमस्ती में भीगा हुआ है है कि तो मैं बस उन लोगों को समझाने आया हूं कि भेचा अवे आपके पास समय है, करने का ताकत है, सोचने का ताकत है, फिर भी आप गलत रास्ते पे जा रहे हो, देखो भाईया मैं अभी आप सभी को बता देना चाहता हूँ, अभी आपके पास समय है, और समय का अगर आप दुर्बयों कर रहे हैं, तो समल जाओ, नहीं तो एक दिन ऐसा आएग और बोलेगा बेटा सुधर जा, तभी आपको बहुत तफिलिक होगा, जब आप पीछे मोर के देखेंगे, तभी ना आपके पास समय होगा, ना सुधरने का बक्त होगा, तो इसलिए मैरा जो कोशिज रहता है यूबक के लिए, यूबक को मैं आवान कर रहा हूँ, वो भी आए आगे और दुनिती के विरोत, यहां के जो लोग, जो नेता, जो सरकार में बेटे हुए सरकारी ओफिसर, लोगों को लुटने लगे हुए है, वो ही लोगों को सबक सिखाने में वो लोग भी आगे आए, इतना ही मेरा अभी के लिए बारता है, और जो होगा आप वीड का आया है और ज्यादा बात कर रहा है, हम लेकिन बात में नहीं करते हैं, विश्वास हम कार्मों में विश्वास करते हैं, जैसे भगवान बोलते है कर्मन ये बाधिका रस्ते मा फले सू कदाचना, मा कर्म फले है तो संगेस्त तो कर्मनी, इसका आर्थ आप सभी को पता हो होगा भगवान बोलते हैं कर्म पे ध्यान दो फल का असा मत करो तो यह मेरा पहला वीडियो है हिंदी में अगर कोई गलती हो जाता है तो आपका छोटा भाई समझ के मुझे माप करती जिएगा इतना ही आज के लिए बाढ़ता है और आगे मिलते हैं जैहिंद